नमस्कार दोस्तों, मैं basant utsav classes में आपका स्वागत करता हूं और आज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं computer से लेके आया हूं। तो चलिए बढ़ते हैं टाइम वेस्ट न करते हुए। और आपको पता ही है कि ये क्वेश्चन आपकी परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। अब आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर देखने को मिलेगा और उसकी डिटेल मैं बोर्ड पर लिखूंगा। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, ठीक है। पहला वाला क्वेश्चन है आंकड़ों, सॉरी पहले क्या है computer, उसके बाद ऑप्शन दिए हैं कि आंकड़ों के भंडारण वाली एक सक्षम युक्ति है, computer के बारे में है। और दूसरा है आंकड़ों के विश्लेषण करने में सक्षम है, ये भी विशेषता computer की हो गई। computer भंडारण करता है, स्टोरेज करता है। दूसरा है आंकड़ों के विश्लेषण करता है, बिल्कुल करता है। और दूसरा तीसरा वाला ऑप्शन पूर्ण गोपनीयता बनाए रखता है, किसी पर्सनल डेटा को हम पासवर्ड के माध्यम से गोपनीय रख सकते हैं। चौथा ऑप्शन है कभी-कभी वायरस द्वारा प्रभावित हो जाता है और उसके लिए हम एंटीवायरस भी डल-, डलवाते हैं। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? पहला ऑप्शन आप देख पा रहे हो ए व एक व दो, नहीं सारे सत्य हैं, इसलिए आपका डी वाला ऑप्शन सही होगा। तो एक में कौन सा सही हो रहा आपका? डी वाला, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो पे ध्यान दीजिए, computer निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं कर सकता है? इसमें पहला है इनपुटिंग, प्रोसेसिंग और कंट्रोलिंग और आउटपुट। फिर सी ई वाला ऑप्शन है अंडरस्टैंडिंग। तो इनपुट कर सकता है, इनपुट डिवाइस जैसे कि माउस है, कीबोर्ड है, स्कैनर है, यानी इनपुट यानी हम किसी को भी, किसी भी वर्ड, किसी भी इंफॉर्मेशन को इंटर करते हैं, हैं computer के अंदर, उसको इनपुट बोलते हैं। प्रोसेसिंग यूनिट क्या होती है? जैसे सीपीयू है, सीपीयू प्रोसेसिंग यूनिट है, हम इंटर करते हैं, वो सीपीयू में प्रोसेस करती है, उसके बाद डिस्प्ले पर हमको आउटपुट मिलता है, रिजल्ट मिलता है, ठीक है। तो सीपीयू क्या है? एक प्रोसेसिंग यूनिट होती है और दिम-, computer का दिमाग भी उसको कहा जाता है। सी वाला ऑप्शन है कंट्रोलिंग, बिल्कुल कंट्रोलिंग, अगर एंटीवायरस नहीं है तो वो कंट्रोल नहीं होता है, वायरस घुस जाते हैं या फिर किसी भी प्रकार से कंट्रोल नहीं होता, तो computer कंट्रोलिंग भी करता है। आउटपुट करता है जैसे कि प्रिंटर के माध्यम से, डिस्प्ले के माध्यम से, स्पीकर भी आउटपुट डिवाइस है, तो ये सारी चीज़ें। अंडरस्टैंडिंग नहीं होती है, बस एक ही चीज़ की कमी होती है। डी वाला, ई वाला ऑप्शन आपका इसी में सही होगा कि computer में अंडरस्टैंडिंग नहीं होती है, खुद सोच के कोई भी प्रोसेस नहीं कर सकता, हम कोई भी की इंटर करेंगे तभी वो प्रोसेस करता है। क्वेश्चन अगला तीसरा वाला दिया है, विश्व में सर्वाधिक computer वाला देश कौन सा है? भारत, रूस, जापान या संयुक्त राज्य अमेरिका। तो आपका डी वाला ऑप्शन सही होगा, संयुक्त राज्य अमेरिका, है ना। इंटेल जो कंपनी है, इंटेल ये अमेरिका की है, जो सारे सॉफ्टवेयर हमारे पास computer लैपटॉप में है ये इंटेल के हैं। और हार्डवेयर भी डेल और एचपी computer, ये हार्डवेयर कौन बनाता है? ये अमेरिका बनाता है। और लेनोवो जो है ये चाइना बनाता है। तो इनके अंदर हार्डवेयर, हार्डवेयर के अंदर जो सॉफ्टवेयर है वो इंटेल कंपनी बनाती है, ये भी ध्यान में रखिएगा।
प्रश्न नंबर चौथा है, डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या होता है? डेटा का भंडारण, डेटा का संग्रहण, उपयोग के लिए सूचना प्राप्त करना या सूचना का विश्लेषण, ठीक है। तो डेटा, जैसे computer में हमारे पास कोई फाइल पड़ी है तो वो क्या है, स्थायी रूप से पड़ी है, तो वो एक डेटा है, ठीक है। जब उसके ऊपर क्लिक करेंगे, उसमें इंटर करेंगे तो वो क्या होगी, प्रोसेसिंग होना शुरू हो जाएगी। तो वो क्या है, एक तरह से सूचना होती है, उपयोग के लिए सूचना प्राप्त करना, किससे, डेटा से। कौन सा ऑप्शन आपका सही है, सी वाला। अब है प्रश्न पांचवा, computer प्रोसेस द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तन करता है। computer प्रोसेस के द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तन यानी सूचना में परिवर्तन किसको करता है, नंबर को, डेटा को, इनपुट को या फिर प्रोसेसर को, ठीक है। इसका उच्चारण कहीं कहीं डाटा भी मिलता है आपको, और सही उच्चारण में डेटा ही मानता हूँ, डेटा ही आपको गूगल पे भी आपको डेटा ही मिलेगा, ठीक है। तो इसमें डेटा को, डेटा क्या है, प्रोसेस किया जाता है डेटा को और वो एक सूचना में बदल जाता है, इन्फॉर्मेशन में बदल जाता है। बी वाला ऑप्शन सही होगा। और छठा क्वेश्चन आपका इसमें है कि W W W world wide web, जिसको हिंदी में विश्वव्यापी वेब कहा जा सकता है, और इसके आविष्कार कौन है, ठीक है, सर टिम बर्नर्स ली या फिर मैक्सवेल या मोर्टिन कूपर, एस ए फोर्ब्स। तो आपका ए वाला ऑप्शन सही होगा इसमें कि सर टिम बर्नर्स ली, इन्होंने डब्ल्यू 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 की स्थापना की थी, ठीक है। तो ये थे महत्वपूर्ण क्वेश्चन computer से। मिलते हैं अगली क्लास में और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके। तो बहुत बहुत धन्यवाद। शेयर करें, लाइक करें और subscribe करें, बने रहिए, ठीक है। धन्यवाद।